Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो यहाँ पर सीखने वाले हैं हम, ये हमारा एक स्पेशल कह लीजिए टॉपिक है यहाँ पे, short trick to find the number of points inside a region. Okay, आपके पास एक गिवन रीजन रहेगा और गिवन रीजन के अंदर आपको total number of point find करने हैं, total number of coordinates find करने हैं। तो आइए देखिए कैसे होगा, इसको हम कैसे फाइंड करेंगे। तो ये एक स्पेशल टाइप का क्वेश्चन मैं कहूँगा इसको। ओके, ये भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। देखिए इसको कैसे करते हैं। देखिए ये क्वेश्चन आपके पास में पूछा गया है कि the number of points having both coordinate at integers. Okay, the number of points having both coordinates at integers. तो आपको बताने हैं, ऐसे पॉइंट बताने हैं जो दोनों ही क्या है, इंटीजर्स हैं। मतलब यहाँ पे एक रीज़न दिया गया है आपके सामने और आपको इस रीज़न के अंदर वो पॉइंट बताने हैं कि जो पूरे के पूरे क्या है, इंटीजर्स हैं। सारे इंटीजर पॉइंट आपको बताने हैं कुछ इस तरीके से। तो देखिए कैसे करेंगे इसको। आपके पास में एक कोऑर्डिनेट आपके पास में क्या दिया गया है, जीरो कॉमा जीरो। दूसरा आपके पास में कितना दिया गया है, फोर्टी वन कॉमा जीरो। और तीसरा आपके पास में कितना दिया गया है, जीरो कॉमा फोर्टी वन। अब इनको आप देखिए आपने ये ज्वाइन कर दिया है। अब इसके ज्वाइन करने के बाद में आपको इस रीजन के अंदर जितने पॉइंट्स हैं ये सारे के सारे आपको पॉइंट्स जो हैं इस रीजन के अंदर जितने पॉइंट्स बैठे हैं आपको बताने हैं कि ये कितने पॉइंट्स होंगे। तो इसको करने के लिए एक ट्रिक आपको रिमेंबर याद करनी पड़ेगी, एक ट्रिक आपको मेमोराइज करनी पड़ेगी। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे इसका मैं सोल्यूशन बना रखा है, यहाँ पे मैंने देखिए कैसे इसको सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले आपके पास देखिए पॉइंट क्या दिया गया, पॉइंट आपको जीरो कॉमा जीरो, तो ओरिजिन की पोजीशन ये है, ये अपने पास में जीरो कॉमा जीरो। दूसरा पॉइंट आपके पास में क्या है, दूसरा पॉइंट है आपके पास में forty one comma zero. Okay, so दूसरा पॉइंट आपके पास में है फोर्टी वन कॉमा जीरो और तीसरा पॉइंट आपके पास में है कितना, जीरो कॉमा फोर्टी वन। ओके, तीसरा पॉइंट आपके पास में है जीरो कॉमा फोर्टी वन। ठीक है, ये हो गया। तो सबसे पहले आप देखिए इसके अंदर के रीजन को जो आप शो करोगे, इसके अंदर के जो रीजंस होंगे उसको किस तरीके से शो करोगे। अंदर को बोल रहा ना, तो x plus y is less than forty one. इसका जो अंदर का रीजन होगा वो क्या होगा, x plus y less than forty one. Okay, ये इक्वेशन आप बना सकते हैं। इस इक्वेशन का नाम क्या होगा, x plus one y, x plus y less than forty one. कैसे आएगा यदि आप पूछेंगे ये कैसे बनाया गया है, तो इंटरसेप्ट आपके पास 41, इधर भी 41 है, तो x upon forty one plus y upon forty one is equals to one. So x plus y is equals to forty one. But inner side region के लिए, अंदर के रीजन के लिए आप क्या लिखेंगे, x plus y less than forty one. इसको आप देखिए, अब इसके लिए ट्रिक मैं आपको बता दूं, इसको इस तरीके से लिख लीजिए, x plus y minus forty one less than zero. ठीक है ना, x plus y minus forty one less than zero. अब देखिए, अब आपके पास में आपको क्या निकालना है, आपको वो पॉइंट निकालना है जो इंटीजर है। तो यहाँ पे for the interior region x plus y less than forty one where x is greater than zero and y is greater than zero. तो एक्स और y is greater than zero है।
ओके, एक्स और वाई तो आप ओरिजिन को काउंट नहीं करोगे, ओरिजिन को काउंट आप नहीं करोगे क्योंकि इंटीरियर का रीजन मतलब अंदर का ही रीजन आपको निकालना है। तो देखिए टोटल इसकी shorttricks आप याद रखिए, इसकी जो ट्रिक हुआ करती है वो हुआ करती है x plus y plus k। सबसे पहले टोटल आपको काउंट करना है कि ये कितने हैं, x, y और k, कांस्टेंट जो है आपके पास में x plus y plus k, तो टोटल कितने हैं आपके पास में, थ्री है। ओके, तो आपके पास में कितने हैं, थ्री है। Now total number of integral solution, बच्चों ट्रिक याद कर लो, n minus one C R minus one. Okay, n minus one C R minus one, ये आर था अपना, तो r is equal to कितना है अपने पास में थ्री आ चुका है। तो n माइनस वन, एन कितना अपने पास में फोर्टी वन, एन कितना है फोर्टी वन। तो इसकी जो ट्रिक होती है, इसकी ट्रिक आप लोग नोट कर लीजिए। इंटीग्रल सॉल्यूशंस जो आपको मिलेंगे, integral solutions, okay, integral solutions की जो ट्रिक होती है वो होती है कितनी, एन माइनस वन, है ना, ऊपर कितना है आपके पास में एन माइनस वन और नीचे है कितना C R minus one, C R minus one. तो एन आपके पास में कितना है फोर्टी वन, एन आपके पास में कितना है फोर्टी वन है total. Okay, forty one minus one, forty one minus का वन और C three minus one, three क्यों किया आपने, देखिए आपके पास टोटल तीन टर्म थे, एक्स था, वाई था और क्या था फोर्टी वन था, है ना, एक्स वाई और के जैसे ये लिखा हुआ है। तो इसको काउंट करके forty minus one and C three minus one, तो आंसर कितना आ गया यहाँ पे forty C two. Okay, forty C two को आप सॉल्व कर लीजिए, forty into thirty nine divided by two into one, तो यहाँ से कैंसिल कर दीजिए, ट्वेंटी आ जाएगा। Now twenty multiply by thirty nine कर दीजिए, तो twenty multiply by thirty nine कर देंगे आपके पास में। Okay, wait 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 wait, थोड़ा सा गलती करी मैंने, क्या फोर्टी इंटू, हाँ ठीक है सब कुछ सही है। सो आंसर कितना आएगा इसका, सेवन एट्टी आ जाएगा। So correct answer equals to कितना हो जाएगा, सेवन एट्टी एग्जैक्टली, हाँ सही भी है ना, थर्टी नाइन इंटू ट्वेंटी ही तो करना है, zero and nine, thirty nine two ज़ा कितना होगा, सेवेंटी एट होता है। तो करेक्ट आपके पास कितने इंटीग्रल सोल्यूशन मिलेंगे, सेवन एटी। तो और इसका कोई मेथड और नहीं है, वैसे मैं बस यही कहूँगा कि इस क्वेश्चन को आप इसी तरीके से आप इसको मेमोराइज कर सकते हो, ठीक है ना। तो एक तरीके से क्वेश्चन किसमें PERMUTATION COMBINATION वाले चैप्टर में आएगा कि अगर आपको कोई लाइन दी गई है, है ना, या कोई रीजन ट्रायंगुलर रीजन है, उसके अंदर इंटीग्रल सोल्यूशन आपको निकालने हैं, तो इंटीग्रल सॉल्यूशंस, इंटीग्रल पॉइंट्स निकालने की ट्रिक होती है कितनी, n minus one C R minus one. Okay, n minus one C R minus one, याद रखिएगा ट्रिक को, n minus one C R minus one. N क्या होता है, जो आपके पास कांस्टेंट दिया रहेगा के, है ना, जो कांस्टेंट रहेगा के माइनस वन, और सी आर का मतलब जितने टर्म्स रहेंगे तो थ्री माइनस वन, ऑब्वियसली आर कितना होगा यहाँ पे थ्री ही होगा हर बार, ठीक है ना। तो n minus one C R minus one का फॉर्मूला याद कर लीजिए, आपसे नंबर ऑफ सोल्यूशंस निकालते बनने लगेंगे। Okay, so this is done.